रादी रादी दोस्तों गोरी लाइफ लड्डू वपाल चैनल में आप सभी का स्वागत है तो चलिए बनाते हैं लड्डू वपाल के लिए जूला मिठाई के डब्बे से और शादी के कार्ड से तो मैंने ले लिए दो डब्बे एक है मिठाई का डब्बा एक एरवर्ट का तो मैंने अमयूजौन से मंगाया था तो चलिए इस डपे को मैं किस तरीके से तयार करती हों बेस के Logo य utilizz कि कार्ड्स यह मैंने निकाल ली है इसमें और तीन लिस्टिक में तयार कर लूगी कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीज सब्सक्राइब भी कर लीजेगा तो इस तरीके से मिठाई के डबे में कर देती हूं मैं कैची से होल और जो इसटिक मैंने बनाई थी वो साइड साइड में घुसा देती हूं और डबे में आप कुछ भी भर सकते हैं बजन के लिए मैंने तो गेहूं भर दिया हैं क्योंकि जूला pewno है और चौक जैसे डालते हैं तो वहाँ पे गेहूं डालते हैं चाबल डालते तो इसलिए मैं गेहूं डाल दिये थे आप मिट्टी भी भर सकते हैं तो इस तरीके से त्यार कर लेते हैं अब ग्लू कन की मदद से मैं इसको चिपका लूँगी अच्छे से दोस्तों लड़ो गोपाल के लिए वैसे तो मार्केट में काफी अच्छे जूले मिल जाते हैं लेकिन अपने हाथों से बनाई हुई चीज लड़ो गोपाल को जादा अच्छी लगती तो इनका मन था मैं बहुत इनों से सोच रही थी कि इनके लिए मैं बनाऊं या लेके आऊं बनाऊं या लेके आऊं आफिर आज इनों ने मुझे आइडियास देर ही दिये और बनवा ही लिया तो दोस्तों काफी अच्छा त्यार हो रहा है देखके खुशी भी हो रही है और फाइनल में जो रिजल्ट आता है उसको देखके तो आप चौक ही जाएंगे कितना अच्छा यह जूला बन के त्यार होता है तो इस तरीके से मैं ग्लूगन की मदद से इसको चिपका लूँगी और बहुत अच्छे से चिपक जाता है यह इस पे दोस्तों आप किसी भी प्रकार का कलर्ड पेपर या अबरी भी लगा सकते हैं मैंने तो खाली इस पे चिपका सकते हैं छोटी-छोटी फ्लावर्स भी आते हैं वह भी चिपका सकते हैं आप पेपर फ्लावर भी बना के यहां पर चिपका सकते हैं तो मेरे पास जो एबिलेबल था मैंने उससे ही बनाया है यह काफी सामान पड़ा हुआ था मेरे पास तो मैं आज उसी से बना र अब कार्ट पे मैं freelance चिपका लूँगी और यह मैंने लिली थी उनोς भी शोटी की तरह एप सब्सक्राइब उसको अब VII में कुछ नहीं करने वाली हूं केबल लेज चिपकाऊंगी आप चाहें तो इसको और भी अच्छा सजा सकते हैं आइडिया मैंने आपको दे दिया है आप अगर क्रियेटिव हैं तो बहुत अच्छा कर सकते हैं यह देखिए यह वाली लेज दोस्तों लगने के बाद काफी सुन्दर लगती है डबे पर तो लेज लगाने के बाद काफी सुन्दर लग रहे थी डबी अब यह डबी नहीं रही अब बन गया है लड़ोगोपाल का पालना तो इसके अंदर मैटर भढने के लिए मैं सोच रह लगा दिया है रखा हुआ था और इस तरीके से लेस लगा हुआ यह cardboard और यह तैयार हो गया है लटू गुपाल का पालना अब इसको बानना रह गया है अब मैं बेस में बान देती हूँ इसको इसको बानना काफी challenging है फिर भी मैं आराम से बानने की कोशिस कर रही हूँ तो बंद जाता है ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है अराम से और ये देखे बंद गया है और काफी अच्छे से हेल डूल रहा है इसमें बैट के लड़ू गोपाल इंजॉय करने वाले हैं पहले में लगा लू रोज फ्लावर जो रखे हुए थी सजा लू थोड़ा सा और उसके बाद मैं दिखाऊंगी लड़ू गोपाल को देखे बहुती कुश हो जाएंगे हमारे लड़ू गोपाल तो ये देखे इस तरीके से ग्लूगन की मदद से मैं लगा देती हूँ कर रहे हैं आज तो उतरने का नाम ही नहीं ले रहे हैं पालने से नहीं इन्होंने चाय पी है अभी तक और नहीं नाश्ता किया है अब मैं इनको कराने वाली हूँ चाय और नाश्ता आप कमेंट करके जबर बताएगा वीडियो कैसा लगा लाइक अशेट जरूर